दिली में प्रदूशन का इस सर कम नहीं हो रहा है दिली की हवा अभी भी इतनी ही जहरीली है आज भी वेरी पूर केटेगरी में दिली का एक्यू आई है देखेगा इसलिए आपको यहां पर तस्वीरों में देखेए हर तरफ आपको सिर्फ और सिर्फ स्मॉग ही नजर क्योंकि दिली में आज भी जो जहरीली हवा की वज़े से लोगों को सांस लेना मुश्किल हो रहा है दिवाली खत्म हुए कई दिन हो चुके हैं करीब 15 से 20 दिन हो गए लेकिन अभी तक दिली की हवा साफ नहीं हो पाई है और आज के अगर में एक्यू आई कि पहले आप त देखिएगा क्या दिख रहा है तस्वीरों में आपको तो दूर दूर तक सिर्फ आपको स्मॉग नजर आएगा यहां पर जो में तस्वीरों में आपको दिखा रहे हैं सिर्फ मॉग है क्योंकि दिली का पलूशन अभी भी बहुत साधा खराब है अगर मैं आज की बात 389 है आज का AQI वेरी पूर केटेगरी और कमाम इलाकों का तो बहुत ही खराब है अगर मैं एयरपोर्ट का देखती हूँ एयरपोर्ट की क्या इस्तिती है देखे 423 सीवियर केटेगरी 423 है AQI एयरपोर्ट का और उसके अलावा अगर मैं जाओं यहाँ पर IIT डेली की क्या इस्ति है तो देखते हैं वहाँ का देखे 379 बहुत बुरे हालात है और अगर मैं गुरू ग्राम की देखती हूँ गुरू ग्राम का मैं आज AQI कितना है तो 375 वेरी पूर केटेगरी ये भी है उसके अलावा अगर मैं नोईडा देखती हूँ नोईडा का क्या हाल है तो देखिएगा 436 बहुत ही खराब 436 है AQI नोईडा का तो कहेंगे बहुत बुरे हाल है उसके अलावा मैं अगर आप जाऊंगी यहाँ पर अगर मैं CPCV को क्लिक करूंगी इसका AQI अगर मैं देखती हूँ यहाँ इसका AQI कितना है तो मैं यहाँ पर जाकर CPCV का समीर आप में जाऊंगी और मैं यहाँ पर जाकर देखती हूँ दिल्ली देखिए 385 AQI है देख रहे हैं आप CPCV की तरफ से जो AQI बताया जा रहा है जो इसमें देखिए वेबसाइट में शो हो रहा है समीर आप है उसमें 385 और अलग-अलग इलाकों पर अगर मैं जाती हूँ देखिएगा तो क्या हाल है शादीपूर 401 देख रहे हैं आप मंदिर मार्ग 405 और देखिए अलग-अलग इलाकों का देखिए कितने बुरे हालाप है यह देख रहे हैं आप नहरू नंगर 425 पटपटगंज 420 देख रहे हैं आप सोनिया विहार 428 यह देखिए 449 जहांगीरपूरी रोहिनी 424 विवेग विहार 449 और 458 जो है वजीरपूर का है 458, 430 बवाना इतने बुरे हाल हैं मुंडका 444 434 है आनन विहार का बुरारी 404 तो देख रहे हैं बहुत बुरे हाल है दिल्ली का एक्यूआई बहुत खराब है पल्यूशन का इस्तर बिल्कुल भी सुधर नहीं रहा है लगातार दिल्ली की हवा जहरीली बनी हुई है लोगों के लिए सांस लेना मुश्किल हो रहा है बुजर्गों और बच्चों के लिए तो और जादा बुरे हाल है क्योंकि इस हवा में सांस लेना उनके लिए इतनी बुरे हाल है इस वक्त की सुबा जो लोग बाहर मत निकले क्योंकि वह एक्यूआई लेविल बहुत जादा होता है इसलिए डॉक्टर्स तमाम एतियाद बरतने के लिए बोल रहे हैं क्यामरा प्रसंद विपुल के साथ मैं शालेनी बाच्पेंग टीवी नाट